नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल EXAM SABHA में। और आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं अनुपात और समानुपात से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो इसके पहले भी कई वीडियोस में हमने इनके बारे में बताया है, तो उनको भी आप जाके देख सकते हैं। इस वीडियो में हम उन क्वेश्चन को देखेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है और इस तरह के प्रश्न आपसे एग्जाम में या फिर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो अगर आप किसी Bank या फिर Railway या फिर किसी सिविल सर्विस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है ये। तो अगर आपको अनुपात और समानुपात के बारे में जानना है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उस पर हम एक अलग से वीडियो बना देंगे। तो इसमें हम केवल प्रश्नों के बारे में देखेंगे। तो प्रश्न क्या है देखते हैं, चलिए। कुल राशि पी क्यू आर में तीन संबंधे पाँच संबंधे सात के अनुपात में बांटी गई है। तो कुछ राशि है जो आपका पी और क्यू और आर तीन व्यक्ति हैं, उनमें तीन संबंधे पाँच संबंधे सात के अनुपात में बांटी गई है। यदि आर को क्यू से चार हज़ार अधिक मिले तो पी और क्यू को मिलाकर कितने रुपए मिले। तो क्वेश्चन थोड़ा घुमा के लिखा हुआ है, लेकिन चलिए समझते हैं इसका मतलब क्या है। तो पी क्यू और आर तीन व्यक्ति हैं, तो हमने मान लिया पी क्यू आर जो है तीन व्यक्ति हैं और उनकी जो कुछ राशि उनको दी जाती है और जो राशि उनको दी जाती है उन राशि का अनुपात क्या है, तीन संबंधे पाँच संबंधे सात। यानी कि अगर पी को कुछ, कुछ राशि दी जा रही है, क्यू को उससे ज़्यादा राशि दी जाएगी जो थोड़ी ज़्यादा होगी, और आर को सबसे ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि अनुपात से आप देख सकते हैं अगर इसको तीन मिल रहा है तो इसको पाँच मिलेगा और इसको सात मिलेगा। तो ये आप यहाँ से देख सकते हैं। दूसरा क्या लिखा, लिखा हुआ है कि यदि आर को क्यू से चार हज़ार रुपये अधिक मिले, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो आर है उसको क्यू से चार हज़ार अधिक मिल रहा है, तो कम किसको मिल रहा है, क्यू को, ज़्यादा किसको मिल रहा है, आर को। तो जिसको कम मिल रहा है उसको हम आर के बराबर लाने के लिए उसमें हम चार हज़ार ऐड कर देंगे। तो R equal to Q plus चार हज़ार, क्योंकि आर को क्यू से चार हज़ार अधिक मिला है तो आर का ज़्यादा होगा, क्यू का कम होगा, तो कम वाले को बराबरी पे लाने के लिए हम उसको चार हज़ार ऐड करके बराबर में लाएँगे। तो यहाँ से आप समझ सकते हैं। तो ये आपका दूसरा जो, जो आपका कथन लिखा हुआ है उसको हमने समीकरण के रूप में लिख दिया है। अब पूछा क्या है कि पी और क्यू को मिलाकर कितने रुपए मिले। तो तीन चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। पहला अनुपात क्या है, आर को क्यू से कितना ज़्यादा मिला, और पी और क्यू का मान कितना होगा पूछा है। तो चलिए मानते हैं कि जब भी आपको अनुपात का क्वेश्चन मिले तो ज़्यादातर जो केस होते हैं उसमें हम इनको एक्स के फॉर्म में मान लेते हैं। तो माना कि पी को कितने मिले, थ्री एक्स, क्यू को कितने मिले, पाँच एक्स, और आर को कितने मिले, सात एक्स। तो हमने यहाँ पे इसको मान लिया है। अब हम क्या करेंगे, ये जो आपका थ्री एक्स, पाँच एक्स और सात एक्स, सात एक्स है, इनको उठा के हम इन समीकरण में रख देंगे। तो पहला समीकरण क्या था, R equal to Q plus चार हज़ार।
तो इसमें रखते हैं, चलिए, आ क्यू कितना है आपका? पाँच एक्स है, आर कितना है? सात एक्स। तो यहाँ पे रखेंगे, आर की जगह पे सात एक्स रखेंगे, क्यू की जगह पे पाँच एक्स रखेंगे, तो सात एक्स इक्वल टू पाँच एक्स प्लस चार हज़ार। तो सात में से पाँच घटेगा आपका जब उधर जाएगा तो, तो दो एक्स हो जाएगा, और यहाँ पे एक्स का मान निकालना है तो दो से भाग देंगे तो दो हज़ार हो जाएगा। तो इस तरह से आपका एक्स का मान कितना आ गया? दो हज़ार। अब पूछा क्या है आपसे, पी और क्यू को कितने मिले टोटल कुल मिला के, तो P plus Q equal to तीन एक्स धन पाँच एक्स बराबर आठ एक्स। तीन एक्स पाँच एक्स कहाँ से आया? जो यहाँ पे हमने माना था वहाँ से। अब एक्स का मान हमने निकाला है दो हज़ार, उठा के एक्स का मान यहाँ पे रखेंगे जब तो आठ गुणे दो हज़ार सोलह हज़ार रुपये। तो पी और क्यू को मिला के कुल मिला के सोलह हज़ार रुपये मिलेंगे। तो आपका कौन सा ऑप्शन सही है? तो ऑप्शन थ्री आपका जो है वो सही है। अब इसी तरह का एक और प्रश्न यहाँ पे दिया गया है, ये थोड़ा और मुश्किल है, तो चलिए इसको देखते हैं। तो रुपये सात सौ पचास को ए बी सी और डी में इस प्रकार बांटा जाता है कि बी तथा सी को मिलाकर जितना मिलता है उतना ही ए को मिलता है, बी को सी की अपेक्षा एक सौ पच्चीस अधिक मिलते हैं और डी को सी के बराबर मिलता है। तो ए का अंश क्या है ये पूछा है। तो पहले इसको इन जो ये आपका जितने भी यहाँ पे कथन कथन दिए हुए हैं इनको हम पहले समीकरण के रूप में लिखेंगे और उसके बाद देखेंगे कि क्या हम निकाल सकते हैं। तो दिया क्या है कि ए बी सी तथा डी को सात सौ पचास रुपये में बांटा जा रहा है, तो चारों को मिला के कितना मिला? सात सौ पचास रुपये। तो इसको हम यहाँ पे लिखेंगे A plus B plus C plus D, यानी कि ए धन बी धन सी धन डी बराबर सात सौ पचास रुपये। तो इसको हम एक समीकरण वन मान लेंगे, समीकरण एक। उसके बाद दिया है कि बी तथा सी को मिलाकर जितना मिलता है उतना ही ए को मिलता है, यानी कि बी और सी को जितना मिला मिल रहा है वो जो है उतना ए को अकेले मिल रहा है। तो B plus C equal to A, यानी बी धन सी बराबर ए, ये जो है दूसरा आपका समीकरण हो गया। तीसरा समीकरण बनाएंगे, चलिए बनाते हैं। बी को सी की अपेक्षा 125 अधिक मिलते हैं, मतलब ज़्यादा किसको मिल रहे हैं? बी, बी को ज़्यादा मिल रहा है, और किसकी अपेक्षा ज़्यादा मिल रहे हैं? सी की अपेक्षा। कितना ज़्यादा मिल रहा है? एक सौ पच्चीस रुपये। तो सी को कम मिल रहे हैं, बी को ज़्यादा मिल रहे हैं, तो सी को बी के बराबरी पे लाने के लिए एक सौ पच्चीस रुपये और देने पड़ेंगे। तो यही किया है यहाँ पे, बी बराबर सी धन एक सौ पच्चीस, सी को कम मिल रहा था एक सौ पच्चीस रुपये उसको जोड़ दिया तो यहाँ पे दोनों बराबर हो गए। तो ये आपका समीकरण तीन हो गया। चौथा समीकरण बहुत ही आसान है, डी को सी के बराबर मिल रहा है तो डी बराबर सी। तो पूछा क्या है, तो आपसे पूछा गया है कि ए का अंश क्या होगा। ए का अंश यहाँ पे गलत लिख दिया है, ये सी का नहीं पूछा है, ए का पूछा है, एक ए को कितना मिलेगा। तो चलिए देखते हैं कैसे इसको हल करेंगे। तो चार आपके समीकरण हैं, इन चारों को अगर आप हल कर देंगे तो आपको उत्तर मिल जाएगा। तो पहले कथन से देखते हैं, ए धन बी धन सी धन डी कितना है, सात सौ पचास रुपये। अब हम क्या करेंगे, हम कोशिश करेंगे कि हम जो है यहाँ से जिन जिन मान को निकाल सकते हैं उनको निकाल लें। तो चलिए हम निकालते हैं, कैसे निकालेंगे। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि जो बी और सी का मान है उसको उठा के यहाँ पे रख देंगे। तो बी और सी का मान यहाँ पे उठा के रख देंगे एक ही जगह पे, तो बी प्लस सी हो जाएगा इधर, और धन सी धन डी पहले से यहाँ पे रहेगा। तो हमने किया कुछ नहीं है, एक ही जगह पे बी प्लस सी को रख दिया है। उसके बाद क्या होगा, यहाँ पे टू बी हो जाएगा, बी और बी प्लस कितना हो जाएगा, टू बी हो जाएगा, सी प्लस सी कितना हो जाएगा, टू सी हो जाएगा, प्लस डी बराबर सात सौ पचास रुपये। तो ये हमने इसको जो है थोड़ा थोड़ा और आसान रूप में कर लिया, यहाँ से ए को गायब कर दिया। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे कोशिश करेंगे कि अब बी को भी गायब कर दिया जाए। तो बी को गायब कैसे करेंगे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं समीकरण तीन में क्या दिया है, बी बराबर सी धन एक सौ पच्चीस। तो हम यहाँ पे बी की जगह पे सी धन एक सौ पच्चीस रुपये रख देंगे। तो अब इसको जब हम हल करेंगे तो यहाँ पे गुणा हो जाएगा दो का, जब इस ब्रैकेट को हम लोग खोलेंगे तो टू सी प्लस एक सौ पच्चीस का दो से गुणा करेंगे तो दो सौ पचास, तो दो सी धन दो सी कितना हो जाएगा, चार सी और प्लस डी प्लस दो सौ पचास। तो यहाँ पे जाएगा चार सी प्लस डी प्लस दो सौ पचास, दो सौ पचास को उधर ले जाएंगे तो ये जाएगा आपका चार सौ चार सी धन डी बराबर सात सौ पचास माइनस दो सौ पचास, तो चार सी प्लस डी कितना हो जाएगा, पाँच सौ रुपये। तो अब हमको पता क्या है, डी का मान कितना है, सी के बराबर, तो डी को भी हम यहाँ से हटा देंगे। तो डी को हटाने के लिए डी की जगह पे सी रख दीजिए, तो चार सी धन सी कितना हो जाएगा, पाँच सी, पाँच सी की वैल्यू कितनी हो गई, पाँच सौ रुपये। तो भाग दे दीजिए पाँच से, तो सी का मान आएगा सौ रुपये। तो आपका सी का मान आ गया सौ रुपये, तो डी का मान कितना हो जाएगा, ये भी हो जाएगा आपका सौ रुपये, क्योंकि सी और डी बराबर है। बी कितना है, सी धन एक सौ पच्चीस, तो सौ धन एक सौ पच्चीस, एक सौ दो सौ पच्चीस रुपये हो गया। अब हमको निकालना है ए का मान। ए क्या है, ए का मान है बी धन सी, तो दो सौ पच्चीस धन सौ, तीन सौ पच्चीस रुपये। तो इस तरह से हमने इसको सॉल्व किया है। अब हमने इसको इस तरह क्यों सॉल्व किया है, क्योंकि हम, हमने यहाँ पे क्वेश्चन में लिखा था हमको सी का मान निकालना है, तो इसलिए हमने ए बी और डी को गायब किया है और लास्ट में सी का मान अपने आप आ गया है। तो मैंने इसको इस तरह से सॉल्व किया है। अगर आपको ए का मान निकालना है तो आप इसको इस तरह से भी हल कर सकते हैं कि आप यहाँ से बी, सी और डी को गायब करिए।
तब ये क्वेश्चन बहुत ही आसान हो जाता। तो ये आपके लिए होमवर्क है, होमवर्क ये है कि आप बी, सी और डी को गायब करके जो है इसका उत्तर निकालिए। तो ये जो वो आपका जो होगा वो इससे भी थोड़ा छोटा होगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।